हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगले साइन की। पिछले सभी वीडियोस में हमने कैप्रिकॉन साइन तक यानी कि मकर राशि तक बात कर ली है कि मई का मंथ आपके लिए कैसा जाने वाला है। आज की love reading हमारी अगली राशि यानी कि कुंभ राशि के लिए है, Aquarius sign के लिए है। अगर आप भी Aquarius sign से रिलेट करते हैं तो ये वीडियो आपकी है। आज बात करते हैं आपकी मई मंथ की love reading के बारे में। उससे पहले मैं आपसे एक इन्फॉर्मेशन को शेयर करना चाहती हूँ। अगर आप भी टैरो को सीखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए नंबर पर आप व्हाट्सएप कर सकते हैं। आपको वहां पर टैरो सीखने के लिए सारी जानकारी मिल जाएगी। यहां पर सबसे अच्छी बात यह है कि टैरो आपकी ही भाषा में, सरल भाषा में यानी कि हिंदी भाषा में आपको सिखाया जाएगा। इसलिए अगर आप भी टैरो को सीखना चाहते हैं तो नीचे दिए गए व्हाट्सएप नंबर पर आप अपनी डिटेल्स ले सकते हैं। चलिए बात करते हैं यहाँ पर कुंभ राशि के लिए क्या है उनकी लव लाइफ इस समय पर, मई मंथ में क्या कहती है उनकी लव लाइफ। यहाँ पर सबसे पहला जो कार्ड है वो है ten of wands. Ten of wands यहाँ पर आपके प्रेशर को दिखा रहा है। आपको फैमिली का प्रेशर बहुत ज़्यादा इस समय पर लग रहा होगा। हो सकता है कि आपको इस समय पर किसी बात का बोझ हो, किसी बात के लिए आप बहुत ज़्यादा ऐसा लग रहा हो कि काम का प्रेशर ही प्रेशर है आपके ऊपर, पर आपको ये प्रेशर जो है वो अच्छे के लिए ही हो सकता है। यहाँ पर मुझे आपकी फैमिली के साथ बहुत अच्छी बॉन्डिंग की फीलिंग आ रही है। सेलिब्रेशन आप कर सकते हैं मई मंथ में, बहुत अच्छी एनर्जी है। थ्री ऑफ कप्स जो है वो आपके लिए सेलिब्रेशन का माहौल दे रहा है। आपके लिए एक अच्छी खुशखबरी भी कोई ना कोई लेकर आएगा मई मंथ में। तो यहाँ पर आप अपने सारे बोझ को, सारे स्ट्रेस को, सारी जो भी स्टेन आपने फील किया है, इमोशनल, फिजिकल, आप सब भूल जाएंगे, सारी रिस्पॉन्सिबिलिटी को भूल जाएंगे और आप इसे अच्छे से एंजॉय करने लगेंगे। ये आपके पार्टनर के साथ आपकी फीलिंग मैं बता रही हूँ। किंग ऑफ कप्स यहाँ पर आपके पार्टनर की फीलिंग का कार्ड है। ये बताता है कि वो भी आपके लिए उतना ही अच्छे से सोचते हैं जितना आप सोचते हैं। वो भी बहुत अच्छी एनर्जी आपके लिए रखते हैं, वो भी बहुत ज़्यादा आपके साथ कनेक्टेड हैं, आपके लिए सोचते हैं। हाँ, हो सकता है कि वो भी किसी ऐसे प्रेशर में हो जिसकी वजह से वो आपके साथ कम्युनिकेट ना कर पा रहे हों, पर आपको जल्दी ही गुड न्यूज़ मिलने वाली है। आपको जल्दी ही वो आपके पास आएंगे और सारी जो प्रॉब्लम्स थी उनसे आपको निजात इस महीने में मिल जाएगी। आपके लिए मई मंथ की जो रीडिंग है वो कुछ ऐसी है जो आपको काफ़ी सारी चीज़ें इकट्ठा देने वाली है। आपके लिए इमोशनल फीलिंग भी है, आपके लिए स्ट्रेस भी है, आपके लिए कोई आर्ग्यूमेंट्स भी हैं। तो ऐसे में कुछ ना कुछ नोकझोंक जो है वो परिवार के बीच में मुझे चलती हुई दिखाई दे रही है। जो कपल हैं, जो इकट्ठा रहते हैं, फैमिली के साथ हैं, बच्चों के साथ हैं, वो कभी लड़ेंगे, कभी प्यार से फिर से इकट्ठा हो जाएंगे। तो ऐसी एनर्जीज़ मैं यहाँ पर देख सकती हूँ। हाँ, जो लोग सिंगल हैं वो उनके लिए मैं यहाँ पर कहूँगी कि आपके लिए कोई अच्छी गुड न्यूज़ आपको ज़रूर मिलेगी। आपको थोड़ा सा अपनी एनर्जी को समेट के रखना होगा। आपको जब आपने किसी को प्रपोज़ करना है, जब आपने किसी के साथ बात करनी है, अपनी बात को थोड़ा सा अच्छे ढंग के साथ, थोड़ा सा आपको ऐसे करना चाहिए कि आप अच्छे तरीके से आप उनके साथ बात करने की कोशिश करें, अपनी ईगो को थोड़ा नीचे रख के बात करने की कोशिश करें, क्योंकि सामने वाला जो आपका पार्टनर होगा, जिसको आप सोचते हैं कि आप प्रपोज़ करें, वो आपकी अच्छी मीठी आवाज़ को सुनना चाहता है। वो ऐसा नहीं चाहता कि आप उनके साथ गलत तरीके से बात करें और वो आपको हाँ कहेंगे, ऐसा तो नहीं होता। यहाँ पर ये भी मुझे दिखाई दे रहा है कि आप अपने प्रेशर में हो सकता है कि गलत तरीके से बात कर दें, पर आगे से आपको हाँ नहीं मिलेगी। इस बात के लिए आपको तैयार रहना होगा। इसलिए आप अपने इमोशंस के साथ अच्छे ढंग के साथ अगर बात करेंगे तो ज़रूर आपके प्रपोज़ल को एक्सेप्ट कर लेंगे मई मंथ में। तो इसलिए यहाँ पर Aquarius sign कुंभ राशि के जो लोग हैं जो इस वीडियो को देख रहे हैं, आपको अपनी फीलिंग को सामने वाले को बताने के लिए अपनी ईगो को नीचे रखना होगा। इस बात का आप ख़ास ध्यान रखें। इसके साथ साथ जो लोग रिलेशनशिप में हैं, जो लोग लव अफेयर में हैं, वो भी इस बात का ख़ास ध्यान रखें कि जिसके साथ आप पार्टनरशिप में हैं उसके साथ लड़ाई झगड़े की बातों को थोड़ा अवॉइड करें। हालांकि इमोशनल फीलिंग बहुत अच्छी है दोनों में है और आप लोग दोनों ही एक दूसरे के लिए सोचते हैं, पर अपने प्रेशर के साथ आप एक दूसरे की बातों को इग्नोर करते जाएंगे और इस महीने को ऐसे ही निकाल देंगे। ये महीना आपको बहुत कुछ दे सकता है अगर आप उससे लेना चाहें। सेलिब्रेशन भी दिखाई दे रही है, इमोशंस भी दिखाई दे रहे हैं, तो इकट्ठा होइए, अपने परिवार के भी अगर साथ हैं तो उसे सेलिब्रेट करने की कोशिश कीजिए। देखिए, प्रेशर तो जीवन में चलता ही रहता है। अगर आप अपने जीवन को ऐसे ही बिता देंगे तो वो ऐसे ही बीत जाएगा। अगर आप ये सोचेंगे कि आपने उसमें कुछ अच्छा करना है, कुछ अच्छा ढूंढना है, तो वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें अच्छी भी मिलेंगी। तो यहाँ पर आपके लिए बहुत कुछ है जो आप मई मंथ में ढूंढ सकते हैं, पर ढूंढना आपको पड़ेगा। आपको यहाँ पर सेलिब्रेशन का माहौल मिल सकता है, आपको यहाँ पर अपनी फैमिली के साथ बात करने का, उनके साथ खुशी मनाने का मौका मिल सकता है, उनके साथ अपने इमोशंस को शेयर करने का मौका मिल सकता है। आप अगर चाहें तो उनके साथ लड़ाई झगड़ा भी कर सकते हैं। यहाँ पर यूनिवर्स ने सब कुछ आपको अपने हाथ में दे दिया है कि मई मंथ को आप अपने तरीके से बिताइए। अगर आप प्रेशर फील करना चाहते हैं तो उसे फील करने लगें, आपकी मर्ज़ी है जैसे भी आप इस समय को बिता सकते हैं। जो कार्ड्स बता रहे हैं वो यही बता रहे हैं कि सब कुछ आपके पास है, सब कुछ आपके अंदर है, आप इस महीने को अपने तरीके से बिता सकते हैं। तो चलिए, ये थी हमारी आज की मई मंथ की रीडिंग Aquarius sign के लिए, कुंभ राशि के लिए। अगर आप पर ये रेजोनेट की हो तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.